हेलो बच्चों, तो जैसे मैंने पिछले वीडियो में तुम लोगों को दिखाया था कि जब एक बाइक sharp turn लेता है तो उस टाइम पे उसे bend होना पड़ता है, और अगर तुम लोग कमेंट करोगे उस वीडियो में तो मैं उसका इलाबोरेट वीडियो बनाऊंगा। तो जबकि बहुत सारा कमेंट आ गया है उस वीडियो को इलाबोरेटली बनाने के लिए, तो आज मैं आ गया हूँ उस वीडियो को एकदम अच्छे से तुम लोगों के सामने रिप्रेजेंट करने के लिए। ओके, तो बच्चों तुम लोगों ने देखा जब मेरा बाइक 40 किलोमीटर पर आवर में चल रहा था, उस टाइम पे बाइक को जितना bend करना पड़ा उससे थोड़ा ज़्यादा bend करना पड़ा जब मेरा बाइक 50 किलोमीटर पर आवर में चल रहा था। ओके, इसका रीज़न क्या पता है बच्चों? जब बाइक sharp turn लेता है तो जितना वेलोसिटी उसका ज़्यादा होगा, उसे टर्न लेने के लिए जो centripetalforce का ज़रूरत होगा वो भी उतना ज़्यादा होगा। और ये centripetalforce हम लोगों को कहाँ से मिलेगा?
रिएक्शन फोर्स का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। ओके,
जब हम बाइक को bend कर रहे हैं ना, उस टाइम पे जो रिएक्शन फोर्स है उसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, तो वो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमें centripetalforce
provide कर रहा है।
ओके बच्चों, जो centripetalforce हमें मिल रहा है वो कहाँ से मिल रहा है? जो रिएक्शन फोर्स है उसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वहाँ से हम लोगों को मिल रहा है। अब देखो, अपना एंगल वर्टिकल से जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट भी ज़्यादा होगा, इजंट it? तो हम ज़्यादा वेलोसिटी से safe turn कर पाएंगे। तो यही रीज़न है कि जब हम लोग एक sharp turn लेते हैं बाइक से या साइकिल से, उस टाइम पे हम लोगों को bend होना पड़ता है, और जितना ज़्यादा वेलोसिटी में टर्न लेते हैं उतना ज़्यादा हम लोगों को bend करना पड़ता है अपने आप को। ओके, देखना जब बाइक रेसिंग होता है तो जो बाइकर्स होते हैं वो सबसे ज़्यादा वेलोसिटी में टर्न लेने की कोशिश करते हैं, इसीलिए वो इतना ज़्यादा लीन कर जाते हैं कि अपना घुटना भी रोड के साथ टच हो जाता है, जिसके लिए नी गार्ड भी पहनना पड़ता है, इजंट it? तो I hope तुम लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में आया है। Okay, thank you.